नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. पंद्रह दिनों के अंदर हम जलजला ले आएंगे, ये बातें कही हैं Jan Suraaj के सूत्रधार Prashant Kishor ने। देखिए, आपको मालूम है कि बिहार की चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है, तेरह तारीख को वोटिंग होगी और तेईस तारीख को नतीजे आ जाएंगे। और ऐसे में Jan Suraaj, ऐसे में Prashant Kishor पूरी तरह से एक्टिव हो गए हैं और बड़ी बात कह दी है। देखिए, आपको बता दें कि जैसे ही Prashant Kishor ने ये बड़ा बयान दिया है, वैसे ही कई तरह के सवाल भी पूछे जा रहे हैं। बड़ा सवाल गुरु यही बना हुआ है कि क्या वाकई में Prashant Kishor कहीं खेल तो नहीं कर देंगे। बड़ा सवाल ये भी बना हुआ है कि क्या वाकई में Prashant Kishor जलजला ले आएंगे क्या। तो आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे सीनियर एडवोकेट और Jan Suraaj के स्टार प्रचारक Y V Giri जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया और दिवाली का मुबारकबाद।
जी जी।
हम जितने सुनने वाले हैं उनको भी दिवाली का मुबारकबाद, पूरे समाज को मुबारक।
हम्म हम्म।
और एक क्या समझ लीजिए कि जो दिवाली मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है?
जी।
अंधकार पर प्रकाश का विजय होता है, अज्ञानता पर ज्ञान का विजय होता है, इसी के लिए हम लोग दिवाली मनाते हैं।
हम्म,
और Jan Suraaj का मोटो ही यही है, उनका यही एम है, लक्ष्य है कि अज्ञानता को मिटा के शिक्षा के माध्यम से दूर किया जाए, अज्ञानता हटे, अंधेरा है, मूर्ख अंधेरा को हटा के उजाला लाया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
यही जन Jan Suraaj का लक्ष्य लक्ष्य भी है, मोटो भी है, इसलिए बड़ा मिलता जुलता है।
Jan Suraaj जी बड़ा मोटो है जी।
इसलिए
मिलता जुलता है। लेकिन गिरी साहब, हम आपसे जानना चाह रहे हैं, आपने देखा होगा कि कुछ वक्त पहले एनडीए की बड़ी बैठक सीएम हाउस में हुई थी, यानी कि अब पूरी तरह से मुस्तैद हो चुका है एनडीए, पूरी तरह से एक्टिव हो चुके हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। आप लोगों के लिए अब राहें जो है वो कठिन नजर आ रही है।
नहीं, बात यह है कि जिस तरह से जन सैलाब Jan Suraaj से जुट रहा है और लोग प्रशांत प्रशांत जी से जिस तरह से उनको आदर से अपने मन में बैठा रहे हैं, उनको फॉलो कर रहे हैं, उनकी ख्याति बढ़ रही है, उनके लोगों पर, उन, उनके इशारों पर, उनके चाहने पर, उनके भाषण पर काफ़ी लोग उधर जा रहे हैं और वोट देने का मन बना रहे हैं।
जी।
और उम्मीद भी किया जा रहा है कि चारों सीट पर Jan Suraaj की की जीत होगी।
हम्म। लेकिन ये करने नहीं देंगे आपको नीतीश कुमार।
स्वाभाविक बात है,
एक्टिव हो गए हैं, मुस्तैद हो गए, कई सारे दिशा निर्देश भी दे दिया है उन्होंने एनडीए की बैठक में।
वो एनडीए की बैठक है, आप समझ लीजिए एनडीए बैठक ऊपर से जो भी दिखावे, लेकिन ये बड़ा डिवाइडेड हाउस है।
हम्म।
ये पासवान जी जो है, चिराग पासवान, वो मांझी जी को पसंद नहीं करते हैं।
अच्छा,
मांझी जी चिराग पासवान ओपन में जो ये लोग बोलता है,
चिराग पासवान मांझी को पसंद नहीं करते हैं और मांझी चिराग पासवान को एक आंख पसंद नहीं करते हैं, यही कह रहे हैं आप?
हाँ यही बात है। और इसीलिए इसी प्रयास को एकजुट करने के लिए नीतीश जी ने प्रयास किया है।
हम्म।
और बीजेपी का भी कहीं दाव अलग है। बीजेपी ऊपर से नीतीश जी को अपना नेता मानती है, लेकिन इस ताक में है कि कब उनको हटा के बीजेपी की सरकार बना ली जाए। तो आपस में बड़ा संशय है इन लोगों का, एक दूसरे से द्वेष, एक दूसरे पर तीर, एक दूसरे को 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 भुलावे में रखते हैं।
हम्म।
इसको, इस खाई को पाटने के लिए नीतीश जी ने एक प्रयास किया है, लेकिन ये सब मिल भी जाए और एक साथ भी हो जाए, एकजुट भी हो जाए, तो जो आंधी ये Jan Suraaj की चली है, उस आंधी को ये लोग रोक नहीं पाएंगे।
जी जी। हाँ। आपको मालूम है ना कि क्या कुछ हिदायतें दी गई हैं मीटिंग में? साफ साफ कह दिया है कि अब कोई बीजेपी का नहीं है, अब कोई जेडीयू का नहीं है, अब कोई एलजेपीआर का नहीं है, अब कोई हम का नहीं है, अब कोई आरएलएम का नहीं है, सब है सिर्फ और सिर्फ एनडीए के।
अभी भी तो अलग अलग सिंबल पर लोग चुनाव लड़ रहे हैं, ये कहने से क्या हो गया?
जी। अच्छा।
अलग अलग सिंबल है, अलग अलग विचार है। जैसे हिंदू हिंदुत्व पर जेडीयू का अलग विचार है, भाजपा का अलग है, गिरिराज जी का अलग विचार है, नीतीश जी का या जेडीयू वालों का ये उनका जो हिंदुत्व का एजेंडा है उस पर अलग विचार है।
हम्म। हम्म। जी जी।
तो इतना जहाँ विभिन्नता है तो दिखावे के लिए के मिलने से कोई खास असर नहीं पड़ेगा।
कोई खास असर नहीं पड़ेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं Prashant Kishor की। आपने भी सुना होगा कि रामगढ़ पहुंच करके खूब गरजे, खूब बरसे Prashant Kishor. बड़ी बात कह दी है कि पंद्रह दिनों के अंदर हम जलजला ले आएंगे। बात समझते हैं, जलजला कह रहे हैं, लगता है कि इतनी काबिलियत है, इतना दम है Prashant Kishor में।
बहुत काबिलियत है और काबिलियत है और काबिलियत का लोग समझ रहा है, जनता समझ रही है कि जिस तरह से लोग उनके तरफ झुक रहे हैं, उनके तरफ आकर्षित हो रहे हैं, उनको सपोर्ट कर रहे हैं।
हम्म, हम्म,
आप उनकी मीटिंग में लोगों को देखिए, दोनों तरह की भीड़ होती है, पढ़े लिखे लोग, क्वालिटेटिव लोग और जनरल लोग, दोनों तरह के लोग उनके मीटिंग में जा रहे हैं।
जी।
तो हमको लगता है कि उनकी सफलता निश्चित है।
कथनी अलग होती है, करनी अलग होती है। जलजला की बात कर रहे हैं, खेला की बात कर रहे हैं, वक्त बहुत कम है गिरी साहब।
जेला जल, जलजला का मतलब यही हुआ कि वोट वोट बहुत सारा आएगा, बहुत ह्यूज क्वांटिटी में वोट आएगा, इसी को जलजला कह रहे हैं।
जी। अच्छा।
काफ़ी वोट में और लगता भी है जिस तरह से हुजूम, जिस तरह से जन, जनमानस का मन बदल गया है उनके पक्ष में और उनके पार्टी के लेके, ऐसा ही लगता है।
जी जी। हम्म हम्म। ऐसा ही लगता है। चलिए ऑफ द कैमरा भी जी।
उसको उसको जलजला कह लीजिए, उसको उसको तूफान कह दीजिए, उसको आंधी कह लीजिए, सुनामी कह दीजिए, जो भी कह सकते हैं, लेकिन फैक्ट यही है कि लोगों का मन उनके तरफ झुक गया है।
खेला कह लीजिए, सुनामी कह दीजिए जी। हाँ, जो भी कह जी। हम्म हम्म।
ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो जनरल, देखिए दो तरह के लोग होते हैं, दस परसेंट परसेंट पंद्रह परसेंट होते हैं जो किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी से अलाइड रहते हैं, तो उन लोगों की बात छोड़ दीजिए, लेकिन जो जनरल पब्लिक है जो साठ सत्तर परसेंट होता है, पचहत्तर परसेंट, उनका झुकाव बहुत उनके तरफ हो गया है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
Jan Suraaj की तरफ लोग चल पड़े हैं और वोट देखने से ही अभी जो वोट होगा उसी से इस, इसका पता चल जाएगा।
जी जी। यानी कि आप यही कह रहे हैं कि अब जनता भी बिहार की चीख चीख कर कह रही है कि जनता का सुंदर राज Jan Suraaj, Jan Suraaj है।
हाँ बिल्कुल बात है, सभी सभी यह सभी चाहते हैं कि Jan Suraaj आवे, बेकारी मिटे, बेरोजगारी मिटे, लोगों को शिक्षा मिले, क्वालिटेटिव शिक्षा मिले, लड़के बच्चे पढ़ें, उनको यही नौकरी मिले, यही कमाएं, घर में रहें, माता पिता के साथ रहें, बिहार का विकास करें, ये सब चाहते हैं।
हम्म। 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 बिहार का विकास करे। देखिए हम भी ऑफ द कैमरा आपसे बातचीत कर रहे थे और आपने बड़ी बात हमें बताई थी। आपने कहा था कि Prashant Kishor के इरादे, Prashant Kishor के प्लान्स बड़े बड़े हैं। Prashant Kishor जुडिशरी में भी सुधार लाना चाहते हैं। कैसे करेंगे ये सब Prashant Kishor, थोड़ा तफसील से आपसे हम समझना चाहेंगे।
Prashant Kishor जी ने मुझे अपने पार्टी से एसोसिएट किया।
जी।
मैं बेसिकली लॉयर हूँ और न्यायपालिका और न्यायपालिका के, के संगठन से बहुत करीब से और पचासों वर्ष से जुड़ा हुआ।
हम्म, हम्म। जी। बड़े लॉयर हैं आप, कद्दावर लॉयर हैं आप। जी।
अब मेरे को लाने का मतलब ही है, I am the legal face of Jan Suraaj.
ठीक है।
Jan Suraaj केवल शिक्षा ही नहीं देना चाहता है, बिहार का विकास चारों तरफ से करना चाहता है।
हम्म।
जैसे यदि लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं होगा,
हम्म।
शांति व्यवस्था ठीक नहीं बनी रहेगी, तो शिक्षा की प्रगति बिहार में नहीं हो सकती है। और लॉ एंड ऑर्डर ठीक करने के लिए और शांति कायम रखने के लिए रूल ऑफ लॉ होना जरूरी है।
बिल्कुल।
और रूल ऑफ लॉ इस्टेब्लिश करने के लिए हेल्दी इंडिपेंडेंट जुडिशरी का को का फंक्शन होना बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ हम लोग इसमें प्रयास करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जुडिशरी इंडिपेंडेंटली और हेल्दी ढंग से फंक्शन करे।
हम्म, हम्म।
अब दो तीन कारण हो गया है, जैसे बहुत सारा केस लंबित हो गया है, ये गरीब लोग हैं, लाख लाखों केस पेंडिंग हो गया है।
जी। बिल्कुल। हजार नहीं लाखों केस पेंडिंग है।
बहुत सबसे बड़ी समस्या यही है कि इस केसों का निपटारा कैसे होगा।
जी। बिल्कुल।
पहले ये समझ लीजिए कि कैसे ये ये एरियर्स हो गए।
हम्म।
इसके लिए हमारे यहाँ एक तो जजेज का स्ट्रेंथ कम है, सैंक्शन स्ट्रेंथ भी कम है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक जैसे हाई कोर्ट में ले लीजिए, पटना हाई कोर्ट में कभी भी फुल स्ट्रेंथ पर हाई कोर्ट नहीं रन करता है।
हम्म। हम्म।
आज भी बावन जगह है सैंक्शन पोस्ट है, उसमें तीस पैंतीस जज हैं, तो वह एक तिहाई से ज़्यादा वैकेंसी हरदम रहती है, इसलिए केसों का निष्पादन कम हो जाता है।
जी। हम्म, हम्म।
दूसरा, हमारे वकील भाई लोग जो हैं, सरकार एक परसेंट से भी कम का बजट ये न्याय न्यायपालिका या इससे लगे हुए लोगों को खर्च करती है, पॉइंट एट परसेंट बस जो बजट होता है।
अच्छा। हम्म।
आप कभी देखी हैं, कभी सुनी है कि जो पार्लियामेंट में या स्टेट असेंबली में वकीलों के बारे में कोई डिबेट हो, कोई प्रस्ताव आवे?
कभी नहीं, कभी नहीं।
कभी कभी हम तो नहीं सुने हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
कैसे यदि वकील का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, वकील के का विचार, वकील के रहन सहन में प्रगति और क्वालिटेटिव इम्प्रूवमेंट नहीं होगा तो न्यायपालिका क्या न्याय कर पाएगी?
जी। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
न्याय होता है जिस तरह जो असिस्टेंट, क्वालिटी ऑफ असिस्टेंट पर आउटपुट ऑफ जस्टिस भी निर्भर करता है।
हम्म।
तो हमारे वो हमारे वकीलों को सरकार नहीं देख रही है, न केंद्र सरकार न बिहार।
हम्म।
ऐसे वकीलों ने ही आपका पूरा आज़ादी दिलवाया, वही लड़े, वही आपको स्वतंत्रता दिलाई।
हम्म।
लेकिन स्वतंत्रता के बाद, इंडिपेंडेंस के बाद वकीलों की तरफ ये न केंद्र सरकार, अभी तो डबल इंजन की सरकार है, ये ये बिल्कुल ही बेचारे को बैठने का जगह नहीं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल है जी।
जाइए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, तो वकील बैठ के एक स्थान तो अच्छा होना चाहिए जहाँ बैठ के काम करे, कोई स्थान नहीं है।
हाँ। हम्म।
पटना सिविल कोर्ट में चलिए, कोई पूछने वाला नहीं है।
कोई पूछने वाला नहीं है।
तो हम Jan Suraaj से पहले, Jan Suraaj का पहला काम होगा कि वकीलों का कंडीशन, वकीलों का सेहत, सेहत मतलब फिनेंशियल सेहत, लिविंग कंडीशन, वर्किंग कंडीशन हम लोग इम्प्रूव करने का प्रयास करेंगे।
हाँ। जी। हम्म। जी जी। हम्म।
जैसे हमारे जो यंग लॉयर हैं, शुरू में बड़े तकलीफ में रहते हैं, पाँच दस पाँच साल तक कोई खास प्रैक्टिस नहीं रहती है, उनको रोज कोर्ट आना जाना है।
हम्म। जी। ठीक है।
तो हम लोग यह भी सोचे सोच रहे हैं कि हमारी सरकार यदि आ जाएगी तो उनको हम लोग स्टाइपेंड के रूप में कुछ फिनेंशियल मदद करेंगे, ताकि मन लगा के वो काम करें और सिस्टम को इम्प्रूव करें।
हम्म। हम्म। जी।
अब देखिए, अभी स्थिति हो गई है कि ये शराब नशाबंदी के चलते एक लाख तीस हजार लोग जेल में बंद हैं और ये सब गरीब, पिछड़े, अति पिछड़े, लोअर शेड्यूल का, शेड्यूल ट्राइब, यही लोग ज़्यादा बंद हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म, दलित लोग हैं, बिल्कुल जी। जी जी जी।
अब उनको कोई लीगल एड नहीं मिल रहा है, लीगल एड की कोई पूछने वाला नहीं है,
हम्म। कोई पूछने वाला नहीं है, पैसा है नहीं कि मुकदमा लड़ा जाए।
कोई पैसा नहीं है, कोई बेल मूव करने वाला नहीं है।
जी जी।
ये सब बात भी हम लोग Jan Suraaj के माध्यम से इस तरह के जो नेग्लेक्टेड लोगों का मुकदमा है उसको हम लोग लड़ने का व्यवस्था कराएंगे, उनको न्याय दिलाने का प्रयास करेंगे और इसके लिए उनको लीगल असिस्टेंट वगैरह हम लोग प्रोवाइड करेंगे और लॉयर्स को
हाँ। हम्म। जी जी। जी। लीगल असिस्टेंट प्रोवाइड करेंगे, बड़ी बात कह रहे हैं आप।
अब निःशुल्क,
जी, निशुल्क प्रोवाइड करेंगे, बिना पैसे के प्रोवाइड करेंगे।
हाँ, जो गरीब है उसके लिए निःशुल्क व्यवस्था करेंगे और वो वकीलों की दशा और दिशा भी बदलने की कोशिश करेंगे हम लोग।
जी।
ये हमारा ऑब्जेक्ट है।
हम्म हम्म।
अब जहाँ तक न्यायपालिका में हम तो यही रिक्वेस्ट करेंगे कि जल्दी से जल्दी कम से कम जो सैंक्शन स्ट्रेंथ भी बहुत कम है, इसको भी बढ़ाना जाए और जितना सैंक्शन स्ट्रेंथ है उतना भर तो कम से कम बहाली कर दिया जाए।
हम्म। जी। हाँ। बिल्कुल।
मतलब आप जानते हैं कि फलाना तारीख को एक जज रिटायर कर जाएगी, तो क्यों नहीं पूरा प्रोसेस करके उनके रिटायरमेंट के दिन या एक दो दिन पहले एक नई नियुक्ति कर ली जाती है।
हम्म। हम्म।
ये होना चाहिए।
बिल्कुल जी।
इस पर सर, सरकार, न्यायपालिका को सरकारों, चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, ये न्यायपालिका को हेल्दी बनाने का कोई प्रयास नहीं।
ध्यान देना चाहिए जी। हम्म। हम्म।
और
कोई प्रयास भी नहीं किया जा रहा है। लेकिन हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आपको मालूम है कि दलित के एक नहीं बल्कि कई ऐसे बड़े-बड़े नेता हैं, चिराग पासवान भी हैं, जीतन राम मांझी भी हैं। क्या आपको लगता है कि Prashant Kishor दलितों को साधने में इसके जरिए कामयाब हो पाएंगे गिरी साहब?
देखिए, यह चुनाव जो हो रहा है वो किसी जाति विशेष पर नहीं हो रहा है।
जी। हम्म।
जात, धर्म, अगड़ा पिछड़ा, अल्कियत, मुसलमान, मुस्लिम, दलित, सब लोग ऊपर उठ के बिहार के विकास में लगे हुए हैं।
हम्म।
इस बार जातीय सोच और इसका जो भंवर है, जात का भंवर बना के जो बिहार में लोग राजनीति करते हैं, वो भंवर समाप्त हो जाएगा।
जी। हाँ। जी जी। आपको लगता है बिहार के बारे में कहा जाता है कि बिहार की जाति है जो कभी जाती ही नहीं है, कैसे चली जाएगी इस बार?
आपको बता दें, कर्पूरी जी बिहार के टॉप लीडरों में एक थे, बहुत बड़े नेता थे, समाजवादी थे।
जी। हम्म हम्म।
वो हजाम जाति से आते थे, नाई जाति से।
बिल्कुल जी।
किस गांव में हजारों हजार नाई रहता है, फिर भी वो हरदम हरदम चुनाव जीतते थे और बिहार के मुख्यमंत्री रहते थे। ऐसी बात नहीं है, जाति से हट के कर्पूरी जी का मुख्यमंत्री होना ही इस द्योतक है।
हम्म
सोच कि बिहार में लोग जाति से हट के भी वोट कर देते हैं।
हम्म। हट के भी वोट करते हैं जी।
आदि कर्पूरी जी की जाति का कहीं हर गांव में एक दो वोट नाई, एक दो परिवार नाई का रहता है, नंबर वन।
बिल्कुल हाँ। हम्म।
अब अब इंदिरा जी को जब हराना हुआ इमरजेंसी के बाद, तो क्या कांग्रेसियों में अपनी जात के आधार पर वोट ले पाए?
हम्म हम्म।
नहीं ले पाए।
नहीं ले पाए जी।
लोग लोग जात से ऊपर उठ के मास वोट करके कांग्रेस के सारा सीट हरा दिया।
हम्म। जी जी।
पूरा उस समय 54 पार्लियामेंट सीट था बिहार।
वो जेपी मूवमेंट था।
हाँ,
अभी लगता है कि Jan Suraaj ने मूवमेंट छेड़ दिया है।
लगभग उसी उसी तरह उसका मूवमेंट चल रहा है Jan Suraaj का।
अच्छा, कारवां आगे बढ़ रहा है।
जन
चलिए एक आखिरी सवाल है गिरी साहब, आपको मालूम है कि तेरह तारीख को वोटिंग होनी है, क्या लगता है कौन सी सीट जीत रहा है Jan Suraaj और कौन सी सीट हार रहा है Jan Suraaj? बिल्कुल सच्चाई से इसका जवाब दीजिए।
ना, सच्चाई से हमने आपको मैथमेटिकली कैलकुलेट करके पुराने इंटरव्यू में बता दिया है और लेटेस्ट खबर कल तक का जो हम लोगों के पास है उसमें कोई बदलाव नहीं।
जी। हम्म। हम्म।
चार चारों सीट Jan Suraaj जीत रहा है, चारों का चार।
कोई बदलाव नहीं है, चारों सीट जन सुराज जीत रहा है।
मार्जिन रोज थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है, थोड़ा थोड़ा मार्जिन रोज बढ़ रहा है।
अच्छा।
जितने ही Jan Suraaj के प्रचारक वहां पहुंच रहे हैं और बिहार के तमाम जनसुराजी की ध्यान उस पर अटकी हुई है, लोग टकटकी लगाए देख रहे हैं, उसमें शरीक हो रहे हैं, मदद कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म। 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 जी। ठीक है ठीक है।
तो दिनों दिन Jan Suraaj की उम्मीदवार चारों क्षेत्र में उनकी उनका जीतने का आसार आसार बढ़ रहा है।
हम्म। हम्म हम्म। अब तो स्कूल बैग भी मिल चुका है।
अब देखिए क्या संयोग है, आज दिवाली है।
जी जी।
दिवाली का जो लक्ष्य है वही लक्ष्य Jan Suraaj का है।
हम्म हम्म।
शिक्षा देने का लक्ष्य है
जी। Jan Suraaj का, हाँ, मिल गया स्कूल bag.
Jan Suraaj का, और school bag school bag symbol मिल गया है।
जी। जी।
तो ये सब देख, ये सब लगता है कि नियति का भी यही विचार है कि बिहार में बदलाव आए।
हाँ। चलिए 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 जी।
देखिए नियत और नियति, नियत बहुत साफ है Jan Suraaj का, प्रशांत जी का, और नियति का भी यही विचार है कि इनकी सरकार आवे, बिहार का विकास हो, पलायन से त्राण मिले, लोग अपने बल पर खड़े हों, यहाँ के लोगों को यहाँ एम्प्लॉयमेंट मिले।
हाँ। नियत साफ है, ठीक है जी। और नियति का भी यही विचार है। जी जी। चलिए चलिए जी। हम्म। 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 हम्म।
हमारे वकील भाइयों को एक बात बता दें कि भी प्रगति हो, आर्थिक रूप से और मानसिक रूप से और सामाजिक रूप से उनको उनको रिस्पेक्ट मिले, ये भी Jan Suraaj कराएगा,
हम्म। जी। हम्म। हम्म। ये भी Jan Suraaj कराएगा। तो सुना आपने क्या कुछ बताया है Y V Giri जी ने। जी।
और एक और बात हम बता दें, क्या जो वकील बेसिकली पढ़े लिखे लोग हैं, डबल ग्रेजुएट तो सब रहते हैं, आप इनका अपने आप रुझान हो गया है Jan Suraaj के प्रति, ज्वाइन कर सब Jan Suraaj कर रहे हैं।
हाँ, हाँ। हाँ। बिल्कुल। चलिए, सब कह रहे हैं Jan Suraaj, Jan Suraaj.
हमसे रोज हजार संख्या में सैकड़ों रोज हम लोगों से बात करते हैं कि हमें जुड़ना है, हमको जुड़ने का रास्ता बताइए।
चलिए चलिए जी। हम्म हम्म। जी।
मैं सबको कह रहा हूं कि तेरह का चुनाव बीत जाए, उसके बाद फिर जब आगे का चुनाव आने वाला है पूरे बिहार प्रदेश में, तो तेरह के बाद आप लोगों को मेंबरशिप कराया जाएगा, आपकी सेवाएं ली जाएगी।
हाँ। हम्म।
और सभी इच्छुक है, सभी चाहते हैं कि एक स्वच्छ छवि का, एक सब स्वच्छ छवि के आदमी Prashant Kishor ग्रुप के हाथ में बिहार की सरकार आवे।
हम्म। चलिए जी। हम्म। चलिए चलिए, तो सुना आपने क्या कुछ कहा है Y V Giri जी ने, बड़ी बात कह दी है, साफ साफ कह दिया है कि नियत बिल्कुल साफ है और नियति का यही इरादा है कि बिहार में बदलाव हो, बिहार का विकास हो। तो अब देखना होगा कि आगे आगे क्या कुछ होता है। तो फिर ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।